इस बीडियो को ध्यान से देखिए कितनी लंबी ये लाइन लगे हुई है और ये हालात है आपके तमिलनाडू की चिन नहीं खाव ये बीडियो काड़ी के माध्यम से रिकार्ड किया गया है लगबग 5 किलो मेटर लंबी लाइन सिर्फ पानी के लिए लगे हुई है दूसरी तस्वीर आपने देख लिया होगा उसमें क्या है तो ये सब आप लोग को समझने की जरूरत है पानी जो सरकार पाइपाइट से भेजती लेकिन पूटी पूटी पाइपाइट से 40 प्रतिशत पानी बह जाता है बरबाद हो जाता है हमारे देश में 20 करोड लिटर पानी को रोज सिर्फ कारों को धुले में बहा दिया जा रहा है जर गवर से देखिए ये पानी की बरबादी अभी दूसरी तस्वीर हम आपको दिखाएंगे पानी के लिए मार तस्वीरों में कुछ समझ में आया चौकी ये मजना अब तीसरा बिस्यूद सिर्फ पानी के लिए होगा और उसकी तैयारी आप लोगों के दोरा हम के दोरा तैयार की जा रही है प्रते दिन हजारों लाखों लिटर पानी बरबाद हो रहा है पहले तस्वीर में आपने देखा प्रयाग राज में सफलाई का जो पानी है वो 24 गंटे में जितना भी गंटे आता 12 गंटे पानी आता लगबग बहता रहता है दूसरी तस्बीर में आपने देखा तमिलनाडू का हाला तमिलनाडू का चेन नहीं एक ऐसा साहर है जहां पर पानी भूमी गजल पूरी तरह से लगबग समाप थो चुका है दो सो फीट गहराई पर पानी मिलता था आप दो हजार फीट नीचे जा चुका है इतना ही नहीं आपको कुछ सरकारी संस्ताओं के हम डाटा बता देते हैं सबसे बड़ी तो बुरी बात यह है कि निती आयोग द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार आने वाले समय में 6% GDP घटेगी वो भी सिर्फ पानी की कमी से WRI World Resource Institute जिसे बोलते है The World Resource Institute जो की संसार के पूरे देशों में अध्यन करती है उसके मुताबिक आने वाले साव सालों में आने वाले 100 एर में पानी की कोई बूंद नहीं बचेगी धरती पर पीने वाली पानी की आपको बता दें कि ध अगभग में मात्र 3% है 3% में से 2% यानि कि 2% चार परसेंट पानी गिले सेरो और अन्य महत्तुपूर्ण स्थानों पर भरा हुआ जिसको आप डारेक नहीं पी सकते हैं मात्र 0.6% पानी जो है वो पीने के लिए भूमिगर्जल यानि कि आपने देखा होगा जिसे नल या कुणवाँ बोलते हैं उन में उपस्तित है मात्र 0.6% पानी और इसी पानी का उपयोग जो है इसका 80% सिचाई में परियोग होता है नदियों और भूमिगत जलका 80% सिचाई में जाता है बाकी जो बचा हुआ पानी है कारों को धुलने में, जानवरों को नालाने में इसके अलामा अन्ने इधर उधर के कामों में खर्चा होता है हम आप से ये नहीं कहते हैं आप अपना काम मत करिये अपना काम करिये लेकिन कुछ ऐसी तस्बीरे में आपको हमने दिखाया जहांपर 24 गंटे पानी बेवज़ा भायता रहता है इसको रोकनी की कोशिज करिये जनाब आपका करतब्ब है आपको पता है भारत वा देस में लगबग 467 लोग प्रते दिन दूसित पानी या पानी की कमी से मर रहे है इतना ही नहीं एक साल का अगर पूरा डेटा जुता है सुतंत संस्थाओं द्वारा उपस्थित मौजूद किये डेटा के अनुसार भारत देस में लाखों लोग प्रतिवर्स पानी की कमी से होने वाली बीमारियों से मौत को प्राप्त कर रहे है और आगे अगर आपको बता दे तो उज्जैन महाकाल की नगरी में हजारों होटल बंद हो चुके हैं सिर्फ पानी की कमी से अरे कभी यूटूब में सर्च करिये जल संकट वहाँ पे देखिए इंटरनेट पे सर्च करिये क्या हो रहा दुनिया में आपके सामने नल जो लगा हुआ 24 गंटे बाहरा है आप कहतो हमारा क्या जा रहा है गाउं में कुछ ऐसे नलकूप हैं कुछ ऐसे बेवकूप हैं फिरी की बिजली मिल रही है फिरी का पानी मिल रहा है उनका कभी तिल्लू जिसे बोलते है बंद ही नहीं हो रहा है समर सेवल खेत में जा रहा है चाहे धान का खेत भर गया है पलोसी के आँ बहरा है लेकिन बंद नहीं करते हैं यह मैं आपको रियल हालात बता रहा हूँ, लेकिन आप लोग सुधर जाईए, सुधर जाईए, लगबख 70% पानी जो भारत में उपसी थे वो परदूसित हो चुका है, और इस तरह से कुल 122 देशों में भारत 120 में अस्थान पर पहुँच चुका है, और इतना ही नहीं, 20 मे पहला भी आपको मिलेगा, और आने वाले कुछ ही सालों में भारत देश में पानी नहीं मिलेगा, दूद और पिट्रोल डीजल चाहे कहीं मिली ही जाए, और फिर इसके लिए बहुत बड़ा आंदोलन होगा, बहुत बड़ा मार काट होगा, फिर उसका कोई नतीजा नहीं ह उनके मन में इसके प्रती जानकारी बिठाएं इस तरह से कि वो अगले को भी जागरूख करें, गिरड़ा भाव से नहीं, प्यार से समझाएं, तो मित्रों इस पीडियो को अपने दोस्तों में भी सेयर करिएगा, जिससे कि अगला भी कोई एक जागरूख हो सके, और आप स जनता तरस्त यह हर चेतर में हो रहा है, तो मित्रों माफ करिएगा अगर बुरा लगा तो लेकिन इस वीडियो को सेयर जरूर करिएगा, बहुत बहुत सुक्री आप सभी को, इन्हीं उमीदों के साथ कि आप सेयर करेंगी, और करिएगा भी, भूलिएगा मत यह आपका दा तोर करता बे दोनों होता है